ये भी ठीक है। <laughs> uh, मेरी फैमिली फ्रेंड्स की स्क्रीनिंग है, अगर आप, आप, आप आना चाहें तो। uh, बहुत कमाल का रिस्पॉन्स आया है सो फार। uh, कल हमने इंडस्ट्री सीनियर्स के साथ देखी, जिस तरीके के की चीज़ें उन्होंने बोली, एकदम दिल से बहुत खूबसूरत चीज़ें बयां की। मुझे दीपिका को uh, बहुत अच्छा लगता है you know जब श्रीदेवी जी, माधुरी दीक्षित जी, रेखा जी, ऋतिक साहब, जिनको देखकर आप बड़े हुए हैं, जब वो आपके काम की प्रशंसा ऐसे दिल से करें तो बहुत बहुत अच्छा लगता है। हमारी पूरी टीम ने एक साथ देखी और इतनी हम सबको इतना इतना इमोशनल एक्सपीरियंस रहा, सारे ही भावुक हो गए थे उस दिन। और आज निकली है, ऑडियंसेस देख रहे हैं और हर कोने से प्यार बरसा रहे हैं पूरी पिक्चर के लिए। रिव्यूज़ बहुत ही तगड़े तगड़े निकले हैं, तो ओवरऑल it's just फूले नहीं समा रहे हैं हमारी पूरी टीम।
बहुत लोगों ने बहुत कुछ कहा है, पर नहीं, अ, जो हमेशा मैं याद रखूँगी, बट ऐसे जो किसी ने पर्सनली कहा है मैं कैमरे पे नहीं बताना चाहूँगी, बट I think सभी लोगों ने Bajirao Mastani, काशी और पूरी टीम के लिए uh, इतना सारा प्यार दिया है और इतना इतनी अप्रिसिएशन मैंने आज तक नहीं देखी है एक फ़िल्म के लिए।
हम्म बता दे।
तो uh, हम सब बहुत खुश हैं, बहुत ही एक्साइटेड हैं, बहुत इमोशनल भी हैं, क्योंकि uh, डेढ़ साल से हम इस फिल्म पर काम करते आए हैं और uh, आज फिल्म रिलीज़ हो रही है, uh, दर्शक जाएंगे देखने। तो uh, आज के बाद ये फिल्म हमारी नहीं है, सब लोग जाएंगे। और पर कल परसों जो जो भी स्क्रीनिंग्स हमने रखी थी, बहुत मतलब बहुत लोगों ने बहुत तारीफ़ किया किया है और I think it's been a very very emotional and overwhelming experience.
Bajirao Mastani two.
<laughs> और इसके लिए हमको शूटिंग नहीं करनी पड़ेगी, इतना फुटेज ऑलरेडी है हमारे पास कि बाजीराव पार्ट टू और पार्ट थ्री हम इजीली मतलब अगले साल हम ऐसे ही रिलीज़ कर सकते हैं विदाउट गिविंग डेट्स, क्योंकि ऑलरेडी हमारा इतना फुटेज है।
वाकई आ, मैं तो संजय लीला भंसाली साहब को बोलते रहता हूँ कि भैया आपको तो बनाना ही पड़ेगा डायरेक्टर्स कट कुछ चार साढ़े चार घंटे का, आ, और वो पिक्चर देखना आप, वो पिक्चर देखना आप, इतनी इतने अच्छे अच्छे भारी भरकम सीन्स ऐसे ही कट के निकल गए।
जो हाँ।
क्योंकि अगर मतलब आपको आ, ऐसा कैनवस, ऐसा सब्जेक्ट अगर आपके हाथ में है, इतनी इमोशनल फिल्म अगर है, तो आपको क्रिस्पी रखना होगा पूरा मामला। तो ढाई घंटे में ये पिक्चर आती है जाती है, ख़त्म हो जाती है, आपको आ, मतलब पता भी नहीं चलता है, इसलिए आप दोबारा देखना चाहते हैं। तो जो उन्होंने किया है वो अच्छे के लिए किया है इस बार, लेकिन मैं कहते रहता हूँ उनको आपको बनाना चाहिए साढ़े तीन चार घंटे का एक डायरेक्टर्स कट जिसमें सारा जो आपने शूट किया है वो डाल दें, और वो फिल्म देखने लायक होगी। I think one of Sanjay sir's best works.
फीलिंग तो नेगेटिव होती है यार, क्योंकि um, कोई ऐसे विरोध करा है जबकि आपका इंटेंशन कभी वो था ही नहीं। आप दिल से काम करते हैं, आप लोगों का मनोरंजन करना चाहते हैं, आप अच्छी फिल्म बनाना चाहते हैं, आप पूरी मेहनत और लगन के साथ काम करते हैं और फिर ऐसी नेगेटिविटी पैदा हो जाती है जबकि आपका कभी इंटेंशन था नहीं, तो ऑब्वियसली बुरा ही लगता है, नेगेटिव बात है।
मल्हारी,
I don't know, आप बताएंगे।
डांस के बारे में तो मैं आ, मैं कहूँगी भी नहीं, क्योंकि इनका तो है ही, मतलब पहले पहली फिल्म में ही <laughs> आ, मुझे याद है आ, बैंड बाजा बारात में ही इन्होंने इतना अच्छा डांस किया था और ये नाचते अच्छे हैं, तो उन उसके बारे में मैं ज़्यादा कुछ कहूँगी नहीं।
इजी लगता है तेरे को रणवीर का डांस? <laughs> एमी एमी
पर इस पूरी फिल्म में जो इस जो इन्होंने काम किया है, और कल रात को ही मैंने दोबारा देखी देखी और there is not a single, जैसे हम फॉल्स नोट कहते हैं, या मुझे कभी नहीं लगा कि यार इसमें ये एक्टिंग कर रहा है, you know, या इसमें इसने कुछ ऊपर ऊपर से काम कर दिया। एक बार भी एक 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 सेकंड के लिए भी मुझे ऐसे नहीं लगा कि ये मतलब ऐसे ही काम कर रहे हैं। जो भी इसने किया है हर एक शॉट में, चाहे वो क्लोजअप हो, चाहे वो it can be a full scene, पर जो दिल से इसने काम किया है, I think this is his best work till date.
मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा कि ये मेरी खुशकिस्मती है कि back to back Bhansali films में मैंने दीपिका के साथ काम किया है। वो ऐसी एक एक्टर हैं जो इतनी प्रेजेंट रहती हैं, इतना कनेक्टेड रहती हैं, इतना इतनी जेनरस हैं। मुझे पता है कि जिस दिन दीपिका के साथ कोई सीन करना हो, मैं मेरी टेंशन ख़त्म हो जाती है। मुझे पता है मुझे बस खड़े रहना है, उनकी आंखों में आंखें डालकर डायलॉग्स बोलने हैं, सुनना है ये क्या बोल रही हैं, और सीन अपने आप ही हो जाएगा। तो ये उनकी खूबी है एज अ को एक्टर। इतना मतलब दिल खोल के इतनी जेनरोसिटी दिखाती है अपने को एक्टर के प्रति दैट आपका काम ये आ, आ, मतलब आपके काम आपका काम जैसा भी है उसको उठाती हैं और बेटर कर देती हैं। I think मेरी सबसे अच्छी एक्टिंग दीपिका के साथ होती है।
यही कहेंगे कि रिव्यूज़ पढ़िए और जो भी प्रोमो मटेरियल है आप सबने ज़रूर देखा होगा। हम सब ने बहुत मेहनत की है, जैसे कि हम हर फिल्म में करते हैं, पर इसमें थोड़ा सा स्पेशल है। और आप मोस्ट डेफिनेटली आप इस फिल्म को बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे और आप दोबारा जाएंगे देखने।
हाँ, क्योंकि हमारी कोशिश ये रही है कि आ, हम काफ़ी अक्सर हम मनोरंजन के नाम में हम टाइम पास फिल्में भी बनाते हैं, लेकिन ये हमने पहले से ही हमारी कोशिश रही है पूरी टीम की, पूरी मेहनत लगन और जान लगा के काम किया है एक यादगार फिल्म बनाने के लिए।
तो और इसकी जो वैल्यू है वो आपको बड़े पर्दे पर ही मिल मिल सकती है, आप अप्रिशिएट कर सकते हैं। तो प्लीज़ अपनी पूरी फैमिली के साथ नज़दीकी सिनेमा घरों में जाकर देखिएगा हमारी फिल्म Bajirao Mastani. बाजीराव ने मस्तानी से मोहब्बत की है, अय्याशी नहीं।
Thank you.